अगर आप एक कोटक बैंक यूजर्स हैं, आपके पास कोटक का बैंक अकाउंट है और आप अपने कोटक का फिजिकल डेबिट कार्ड को annual charge से बचने के लिए परमानेंट ब्लॉक करने के लिए सोच रहे हो, तो क्या हम ब्लॉक करने के बाद annual charge से बच सकते नहीं? सारा कुछ हम इस वीडियो में डीपली एक्सप्लेन किया, एक ही पार्ट को स्किप मत करना। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, because इस चैनल पर ऑनलाइन बैंकिंग से रिलेटेड मैं वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मैं कोटक बैंक यूजर्स बहुत ही पुराना हूँ, मैं काफ़ी दिनों से कोटक बैंक को यूज़ कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे कोटक बैंक का फिजिकल डेबिट कार्ड को ब्लॉक करने का प्रोसेस बताऊंगा। एंड उससे पहले ये जान लेते हैं कि इसका annual charge कितना लगता है। देखिए, कोटक का यहाँ पे जीएसटी को जोड़कर टोटल फुल एंड फाइनल जो अमाउंट है इसका annual charge का वो दो सौ छत्तीस रुपये है, अगर आप कोटक एट वन वन का अकाउंट यूज़ कर रहे होंगे तब, ठीक है। अगर आप इस चार्ज से बचना चाहते हो, क्योंकि कोटक के वर्चुअल और फिजिकल दोनों कार्ड अवेलेबल है, तो आप मतलब फिजिकल कार्ड को ब्लॉक करके वर्चुअल कार्ड से भी यूपीआई यूज़ कर सकते हो। जैसा कि मैं वीडियो के अंदर पहले ही बता दिया हूँ कि आप वर्चुअल कार्ड से यूपीआई कहीं भी यूज़ कर सकते हो, उसका भी मतलब expiry date, C B number सारा कुछ मिल जाता है। आप कहीं भी उस वर्चुअल डेबिट कार्ड नंबर से पेमेंट भी करवा सकते हो किसी भी ई कॉमर्स या किसी वेबसाइट पर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि ठीक है, जो वर्चुअल कार्ड है उस वर्चुअल कार्ड से पहले हमें फिजिकल कार्ड को ब्लॉक करना है ताकि हम annual charge से बच सके। देखिए, annual charge से बचने के लिए आपको जो फिजिकल कार्ड है ना उसको कब ब्लॉक करनी चाहिए पहले ये समझना जरूरी है। अगर आपके पास कोटक का बैंक अकाउंट है, उसका डेबिट कार्ड आप फिजिकल को यूज़ कर रहे हो, तो देखिए आप अगर अभी यूज़ कर रहे हो तो आप यूज़ करो, जब आपका चार्ज कट गया है तो चार्ज कटने के बाद फिर ब्लॉक करोगे तो फिर कोई मतलब का नहीं है, क्योंकि फिर अगर चार्ज कटने के बाद आप ब्लॉक करोगे तो ब्लॉक करने के बाद भी आपका एक चार्ज कटेगा। तो आपको ब्लॉक कब करना है, जैसे कि मान के चलो मतलब नेक्स्ट ईयर्स के जैसे ही आएगा तो उसके नेक्स्ट ईयर से फरवरी मार्च, मतलब मार्च नहीं फरवरी महीने में ही अपने डेबिट कार्ड को परमानेंट ब्लॉक करना है। अब यहाँ पे बात आती है कि मैंने तो ब्लॉक करना भूल गया, फिर मेरा चार्ज कट गया, तो क्या अब मैं आज चार्ज जैसे कटा तो मैं कल ब्लॉक कर सकता हूँ या नहीं? देखिए, ब्लॉक तो आप आज भी कर सकते हो, कल भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूँगा कि आप कल ब्लॉक कर मत कीजिए, क्योंकि अगर आपका आज चार्ज कट गया है तो फिर आप इसको एक साल तक यूज कर लीजिए, क्योंकि आप कल भी ब्लॉक कर दोगे तो भी आपका फिर नेक्स्ट ईयर चार्ज कटेगा, क्योंकि आपने चार्ज कटने के बाद अभी तक ब्लॉक नहीं किए हो। हाँ, यही आप चार्ज कटने से पहले ब्लॉक किए रहते तो यही चार्ज आपका लास्ट रहता, लेकिन आपने तो चार्ज कटवा लिया और फिर अभी भी यूज़ कर रहे हो तो फिर आपका नेक्स्ट ईयर भी चार्ज कटेगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप फिर से नौ महीने दस महीने यूज़ कर लो, उसके बाद ब्लॉक कर देना। अब बात आती है ब्लॉक का कैसे करना है, इसका प्रोसीजर क्या है। चलिए चलते हैं सीधे मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर, क्योंकि यहाँ पे ब्लॉक करने का जो ऑप्शन है ना कोटक के अंदर, वहाँ पे तीन ऑप्शन होता है और काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं। और काफ़ी लोग का तो ये भी होता है कि ब्लॉक करने के बाद कार्ड रिप्लेसमेंट हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर उन्होंने बॉक्स के ऊपर टिक मार्क सेलेक्ट किया है। बट अपने को ऐसा नहीं करना है। चलिए मैं आपको लाइव प्रैक्टिकल के साथ करके दिखाता हूँ कि ब्लॉक करने का प्रोसीजर क्या होने वाली है।
Kotak bank के मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। हाँ, याद रखिएगा आप अपडेट कर लेना तभी ओपन करना। मैं यहाँ से बायोमेट्रिक से इसको लॉगिन कर लिया हूँ, आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शंस को यूज़ करना चाहे उसको यूज़ करके लॉगिन कर सकते हो। गोइट पे क्लिक करेंगे, हमारा बैंकिंग सेटअप सब पहले से ही कंप्लीट है। देखिए इस तरीके से। हाँ, आप इसमें पहले रजिस्टर कर लेना एंड उसके बाद आप यहाँ पे फोकस करोगे तो यहाँ पे कोटक एट वन वन का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा लोडिंग का इंटरफेस हो सकता है कि देखने को मिले, क्योंकि नेटवर्क के हिसाब से ये काम करता है। अगर आपका नेटवर्क कनेक्टिविटी अच्छी होगी तो सारा काम आप इजीली फास्ट कर पाओगे। देखिए यहाँ पे आओगे तो यहाँ आपका डेबिट कार्ड तो मिलेगा, बट यहाँ पे कहीं भी डेबिट कार्ड को permanently block करने का ऑप्शन नहीं मिलेगी। तो इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ से एक स्टेप बैक आ जाना और बैक आने के बाद आप अगेन फिर से होम पेज पर ही आ जाओगे। होम पेज पर जब आप आ जाओगे तो नीचे आपको बॉटम में चार पाँच ऑप्शन देखने को मिलेंगे। होम पेज पर आने के बाद सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ मल्टीपल ऑप्शन होंगे। अपने को यहाँ पे डेबिट कार्ड को permanently block करना है तो यहाँ यहाँ पे मिलेगा ऊपर में डेबिट कार्ड एस्पेंड कार्ड, इस पर क्लिक करेंगे फर्स्ट ऑप्शंस। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ मल्टीपल ऑप्शंस होंगे। देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस तो मिलेगा, लेकिन कहीं भी ब्लॉक करने का ऑप्शंस नहीं मिल रही है। लेकिन ब्लॉक कर पाओगे, अच्छे से फोकस करना। यहाँ मिलेगा close report loss of card, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन शो होंगे। जैसा कि अभी यहाँ पे fetching debit card list show हो रहा, थोड़ा देर वेट कीजिएगा, आपका कार्ड को फैच कर रहा, उसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका डिटेल्स शो हो जाएगी। हम यहाँ पे थोड़ी सी वेट कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे, स्टोलन, लॉस्ट और क्लोज। स्टोलन मतलब चोरी हो गया, लॉस्ट मतलब खो गया और क्लोज मतलब आप क्लोज करना चाहते हैं। बट क्लोज तो कर पाओगे, लेकिन एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मिल रहा है ना रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड, इस बॉक्स को आपको कभी भी चेक मार्क नहीं करना है। अगर आप इसको चेक मार्क करके ब्लॉक करोगे ना तो फिर आपका जो कार्ड है ना ऑटोमेटिक दूसरा कार्ड आपके घर पर डिस्पैच कर दी जाएगी। तो यहाँ पे क्लोज करने के लिए आप सिंपल से क्लोज ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्योंकि अपने को तो फाइनली क्लोज करना है ताकि हमें एनुअल चार्ज ना लगे। ठीक है, उस चीज़ से हमें छुटकारा पाना है। तो आप नीचे में यहाँ पे देखोगे तो मिलेगा सबमिट रिक्वेस्ट का ऑप्शन, आप जस्ट इस पर क्लिक करेंगे, राइट। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शंस मतलब प्रीव्यू शो होगा, कस्टमर नेम क्या है, डेबिट कार्ड का नंबर क्या है, डेबिट कार्ड स्टेटस क्या है, रिप्लेसमेंट रिक्वायरमेंट यस है नो है, यहाँ पे चेक कर लेंगे। जब आपको लगेगा कि हाँ सारा कुछ सही है तो आप नीचे यहाँ पे कन्फर्म वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर लेंगे। ठीक, अब यहाँ पे रिपोर्टिंग लॉस ऑफ कार्ड का यहाँ पे ऑप्शंस यानी एक लोडिंग का एक एरर शो हो रही है। हम यहाँ पे देखिए थोड़ा सा वेट करेंगे। अब देखिए यहाँ पे दिखा रहा है एक्शन सक्सेसफुली कंप्लीटेड, यानी आपका जो कार्ड है वो सक्सेसफुली ब्लॉक हो चुका है। और यहाँ पे दिखा रहा है your request as confirm has been accepted, please quote your reference number और all enquiries related to this require in case you require any assistance please call your twenty four hours customer contact centre. देखिए हालांकि ऐसा नहीं होता है, लेकिन हाँ ये आपका जो है ना प्रोसेस जो रिक्वेस्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। लेकिन ये बोल रहा है कि अगर नहीं हो पाए क्लोज तो आप हेल्पलाइन पे कॉल करके आप इस रेफरेंस नंबर को भी शेयर करके एक बार फिर से रिपोर्ट करवा सकते हो, बट ऐसा कंडीशन नहीं आएगी, इजीली हो जाएगा। सो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि क्लोज करने का परमानेंटली प्रोसेस क्या है ताकि हमें annual charge से बच सके। कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन रह गई इंस्टेंट आप इस आईडी पर मैसेज करके हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thanks for watching.